Hello everyone, आज इस वीडियो में naya sansad bhavan के बारे में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में जानेंगे, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन कैसे होंगे कि संसद भवन का वास्तुकार कौन है, इसका आकार कैसा रहने वाला है और यह किस कंपनी के द्वारा बनाया जा, जा रहा है और इसका खर्चा टोटल कितना आएगा और इसका उद्घाटन कब किया जाएगा। इस सब बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो इस वीडियो में आप लोगों को कवर किए जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग इस चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वीडियो को आप लोग जल्दी से देख पाएंगे। और आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को आप लोग अपने फ्रेंडों के साथ जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि और लोग चैनल से जुड़ सके, अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, naya sansad bhavan की आधारशिला कब रखी गई? यदि आप लोग किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप लोग कमेंट करके आंसर जरूर बताइए। क्वेश्चन क्या है, naya sansad bhavan की आधारशिला कब रखी गई? इसका राइट आंसर होगा 10 दिसंबर 2020 को। कब रखी गई? 10 दिसंबर 2020 को आधारशिला रखी गई, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकेंड, दिल्ली में नए संसद भवन की आधारशिला किसने रखी थी, किसके द्वारा रखी गई? ये रखी गई अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? नरेंद्र मोदी के द्वारा नए संसद भवन की आधारशिला रखी गई, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्ड, नए संसद भवन का उद्घाटन किस वर्ष किया जाएगा? किस वर्ष किया जाएगा? ये किया जाएगा 2022 में, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा, option B. Next question, question number third, नए संसद भवन का निर्माण किस प्रोजेक्ट के तहत किया जाएगा? किस प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है? ये किया जा रहा है सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास परियोजना के तहत, यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, नए संसद भवन का निर्माता कंपनी कौन सी है? यानी नए संसद भवन किसके द्वारा बनाया जा रहा है? ये बनाया जा रहा है टाटा प्रोजेक्ट लिमिटेड के द्वारा, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्स है, नए संसद भवन का डिजाइन किसके द्वारा तैयार किया गया है? ये तैयार किया गया है एचएसपी डिजाइन के द्वारा, एचसीपी डिजाइन के द्वारा, यानी ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा, आप लोग को याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन, नए संसद भवन का आकार कैसा होगा? नए संसद भवन का आकार कैसा होगा? ये होगा त्रिभुजाकार, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। आप लोग को बता दूं, जो मौजूदा संसद भवन है यानी पुराना संसद भवन है, उसका आकार कैसा है? वृत्ताकार यानी गोलाकार है। आप लोग को याद रखना है, वृत्ताकार। जो अभी संसद भवन है मौजूदा में, वो उसका आकार है वृत्ताकार। जो बन रहा है naya sansad bhavan, उसका आकार त्रिभुजाकार रहने वाला है, आप लोग को ध्यान रखना है, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट है, भारत का naya sansad bhavan कितने क्षेत्र में फैला होगा? यानी कितने क्षेत्र पर यह बनाया जा रहा है? यह बनाया जा रहा है चौंसठ हजार पाँच सौ वर्ग मीटर में, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा, option B. Question number nine है, भारत का naya sansad bhavan कितने मंजिला इमारत का होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तीन मंजिला इमारत का। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। आप लोग को बता दूं, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन है क्योंकि बहुत सारे साइट पे तीन मंजिला दिया है, बहुत सारे साइट पे चार मंजिला दिया है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जब इसका कन्फर्मेशन अच्छा आ जाएगा तो आप लोगों को अपडेट कर दिया जाएगा। अभी फिलहाल बहुत सारे साइट पे तीन मंजिला दिया गया है, तो आप लोग तीन मंजिला ऑप्शन में लगाएंगे, यानी ऑप्शन भी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, नए संसद भवन का निर्माण में कुल कितने रुपए खर्च आएगा? ये आएगा नौ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन सी, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन है, नए संसद भवन के संयुक्त रूप सत्र में कुल कितने सदस्य बैठ सकेंगे? ये बैठ सकेंगे बारह सौ चौबीस सदस्य, सॉरी बारह सौ चौबीस सदस्य टोटल बैठ सकेंगे। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, नए संसद भवन में लोकसभा सदन में कितने सदस्यों की बैठने की व्यवस्था होगी? कितने सदस्यों की बैठने की व्यवस्था होगी? ये होगी आठ सौ अट्ठासी सदस्यों की बैठने की व्यवस्था होगी। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। आप लोग को बता दो, पुराने संसद भवन में बैठने की व्यवस्था कितनी थी? पांच सौ नब्बे। कितनी थी? पांच सौ नब्बे संसदों की बैठने की व्यवस्था थी। यह सदस्यों की संख्या बढ़ाई क्यों जा रही है? आप लोग को बता दूं, दो हज़ार छब्बीस में, यानी दो हज़ार छब्बीस में ये लोकसभा सदस्यों की जो है, लोकसभा क्षेत्र की परिसीमन किया जाएगा, इसलिए लोकसभा सदस्यों की संख्या बढ़ाई जा रही है। आप लोग को याद रखना है, दो हज़ार छब्बीस में जब लोकसभा क्षेत्र का परिसीमन किया जाएगा उसमें सांसदों की संख्या बढ़ाई जा सकती है, इसलिए लोकसभा सदस्यों की संख्या जो लोकसभा naya sansad bhavan बन रहा है उनमें बढ़ाई जा रही है, आठ सौ अट्ठासी कर दी गई है। अभी मौजूदा संसद भवन में संसदों की संख्या बैठने की सदस्यों की संख्या कितनी है? पाँच सौ नब्बे, और जो नया बन रहा है उसमें आठ सौ है। आप लोगों से यह भी क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि लोकसभा जो क्षेत्र का परिसीमन होना है कब किया जाएगा, तो आप लोग को याद रखना 2026 में किया जाएगा। कब किया जाएगा? 2026 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, नए संसद भवन की राज्यसभा सदन में कितने लोग बैठने की व्यवस्था होगी? आप लोग बताएं राज्यसभा सदन में कितने लोगों की बैठने की व्यवस्था होगी? ये होगी ऑप्शन तीस तीन सौ चौरासी। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। जो अभी मौजूदा संसद भवन है यानी पुराना संसद भवन है उसमें 290 लोग सदस्य राज्यसभा में बैठ सकते हैं। कितने? 290 आप लोग को याद रखना है। पुराने में 290, जो नया बनाया जा रहा है उसमें तीन सौ चौरासी सदस्य संख्या बैठने की व्यवस्था बनाई जा रही है। आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है, वर्तमान में लोकसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? वर्तमान में कितनी है लोकसभा सदस्यों की संख्या? ये है 545। कितनी है? 545 है अभी वर्तमान में सदस्यों की संख्या। और टोटल कितनी होती है? पाँच सौ बावन। कितनी होती है? पाँच सौ बावन होती है लोकसभा सदस्यों की संख्या। वही बात की जाए राज्यसभा की, तो राज्यसभा की वर्तमान में कुल संख्या कितनी है? 245। कितनी है? 245 वर्तमान में है। और टोटल कितनी होनी चाहिए? ये होती है 250। कितनी होनी चाहिए टोटल राज्यसभा में? 250। आप लोग को याद रखना है, वर्तमान में लोकसभा सदस्यों की संख्या है 245 और टोटल होनी चाहिए दो सौ बावन। और राज्यसभा में कितनी होनी चाहिए टोटल? टोटल 250 होना चाहिए। वर्तमान में कितनी है? 245। आप लोग को इसको भी याद रखना है राज्यसभा में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 है, पुराने संसद भवन का उद्घाटन कब किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये किया गया था उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ सत्ताईस में। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। पुराने संसद भवन का उद्घाटन किया गया था 18 जनवरी, कब किया था? 18 जनवरी उन्नीस सौ सत्ताईस को किया गया था। कब किया था? 18 जनवरी 1927 को पुराने संसद भवन का उद्घाटन किया गया था। बात की जाए पुराने संसद भवन की नींव कब रखी गई थी? ये रखी गई थी 1921 में। आप लोग को याद रखना है, पुराने संसद भवन की नींव 1921 में रखी गई थी और इसका उद्घाटन 18 जनवरी 1927 को किया गया था। आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 है, पुराने संसद भवन का उद्घाटन किसने किया था? Very very important question. पुराने संसद भवन उद्घाटन यानी किसी द्वारा किया गया? लॉर्ड इरविन के द्वारा किया गया था। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। किसके द्वारा? लॉर्ड इरविन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, पुराने संसद भवन के निर्माण में कुल कितने रुपए खर्च आया था? कुल कितने रुपए खर्च आया था? ये आया था तिरासी लाख रुपए, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या, क्या होगा? ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। जो naya sansad bhavan बन रहा है उसका कितना खर्च आएगा? 971 करोड़ रुपए। आप लोग को याद रखना है, 971 करोड़ रुपए खर्च आएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, भारत के पुराने संसद भवन को किसने डिजाइन किया था, किसके द्वारा डिजाइन किया गया था? ये किया गया था, ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा, यानी एडव-, एडविन लुटियंस और हर्बर्ट बेकर के द्वारा इसका डिजाइन किया गया था। ऑप्शन ए और बी दोनों सही हैं, यानी ऑप्शन डी आप लोग का इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। संसद के गठन का प्रावधान किस अनुच्छेद में किया गया है? किस अनुच्छेद में किया गया है? ये किया गया है ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा, अनुच्छेद उन्यासी, सेवेंटी नाइन में किया गया है संसद के गठन का प्रावधान। अब बात की जाए अनुच्छेद 80 की, तो इसमें लोकसभा संरचना की बात की गई है। अनुच्छेद 80 में लोकसभा संरचना की बात की गई है। और अब बात की जाए अनुच्छेद 81 की, तो इसमें राज्यसभा की संरचना की बात की है। आप लोग चाहे तो नोट डाउन कर सकते हैं। अनुच्छेद 80 में संसद के गठन का प्रावधान किया गया है, सॉरी अनुच्छेद उन्यासी में, अनुच्छेद 80 में लोकसभा संरचना की बात की गई है और अनुच्छेद 81 में राज्यसभा संरचना की बात की गई है। आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 है, भारत में संसदीय शासन व्यवस्था किस देश से ली गई है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। भारत में संसदीय शासन व्यवस्था किस देश से ली गई है? ये ली गई है ब्रिटेन से, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। तो ये रही आज की वीडियो। वीडियो आप लोग को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की नई वीडियो पाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।